आज दे समय विच ए बहुत ही आम जे गल हो गई है कि छोटी उमर छी वाल सफेध हो जान दे हन। ते बहुत सारियां फिर केमिकल वाले जडे प्रोडक्ट्स ने डाई है उस आनू यूज करनी पैंदी हैं। आओ एक असान विदी नल तेल बनाईए जिड़ा तोहान नू इनना समस्यामा तो बचा सकदा है। सत चिर्यकाल जी। मैं हाँ डॉक्टर गगन प्रीत को और ते तुसी वेख रहे हो पंजाबी आयरवेदिक रसोई। आज साढ़ी रसोई दे विच एक बहुत खास तेल त्यार हो रहा है। ए तेल साढ़ी लेई बहुत ही ज्यादा कामदा है। आओ इस दी संपूरण विदी जान दे हां। पहला समग्री दिगाल करांगे। समग्री विच सब तो मुख समग्री है सरों दा तेल जेडा की साढ़े कोल हर किसे कोल मौजूद हुनदा है। दूसरी चीज है आमले दा पाउडर। ते तीसरी चीज जेडी है ओ असी लई है मुलठी। मुलठी बारे भी असी कई वार एनी चर्चा कार चुके हां कि जेडी रेगुलर विवर्ज ने ओना देकार विचे जरूर पई होनी है। तुसी सरों दा तेल लगपग 200 ml यानि कि एक पाईया तक ले सक दे हो। ते इस तो बाद आमले दा जेडा पाउडर है ये असी एक च पाणि असी अध्या पाणि तुसी एक पाणि पादे ना है। या फिर जिन्ना आसी तेल लेया है औस तो अध्डा पाणि तुसी एस दे अंदर पादे हो। ये जेडी कडाई में वर्त रही हां ये लोहेदी है। बहुत सारे लोग एक कोस्चन कर दे हन कि लोहेदी जरूरी है। लोहेदी होवे ता चंगा है। बहुत चंगा है। पर जिन्न नहीं है तुसी कोई वी कडाई वर्त सकते हो। ये इस पाणि दे विच आमले दा पानीना मिल जान्दा है, हर जगा मिल जान्दा है हर देश हर शैर विच मिल जान्दा है तुस Нач पvart एक चममच आमले दा पाउडर ते दोम छ पाउडर्फी द्ष पाउडर इस पाणी दे विच पॉणा है। ते यहीं चंगी तम्हा에서 उबाला दे चाहनेगे। एसे काड़े दे विच्चसी तेल नूँ पकावाँगे ता जेडे औश्द गुण हन ओ सारे दे सारे तेल दे विच्चाहने। ए विधी है तेल पाक विधी जिस देनाल डियरुवेदिक तेल जेड़े हन ओ त्यारकिते जान दे हन। टे मुलठी ते आमला। एस पित दोश दा ज्यादा वद्या होना, किसे बिमारी करके, लंबे बुखार करके, ज्यादा दवाईया करके, या फिर सुबा पक्खों बहुत ज्यादा गुसा करन करके, बहुत ज्यादा स्ट्रेस या टेंशन लेन करके, पित दोश वद्यान दा है, शरीर देविच गर्मी ज जिन चर्या नियमा दा पालन ना करना जिस्तना की बहुत देर राद तक सोना और स्वेरे बहुत ही ज्यादा लेट उठना ए सारियां चीज्जां साड़े शरीर दे विच दोशां दी समता नू विगाड़ दिया हन। ते किसे ना किसे बिमारी दे रूप विच ओस दे लच्छन सानू जरूर मिल दे हन। खानपान बारे असी अक्सर गाल कर दे रहन दे हां किसानू माइक्रो लेवल तक किस तरा नूट्रिशन मिले किवे असी अपनी डाइट जेड़ी है उनू सुदार सकते हां पर ओदे नाल नाल क्योंकि आयरवेद इक संपूरन चिकित्सा है एदे विच बाहरी जेड़े चि इको बाल आया है एथे असी गैस नूँ मीडियम कार दियांगे ते मीडियम करन तो बाद असी इस नूँ एनना उबालना है कि ये बहुत ही थोड़ा जया यानि के वीक एम्मेल ती एम्मेल बाच जाए असी जिवें डेट सो एम्मेल पानी लिया सी एपूरा गाड़ा जिनना देवाल रुखे हन, बेजान हन, टुटदे हन उनना लई भी बहुत वदिया है क्योंकि ये वात ते पित दोष्ट दोना नूँ ही कंट्रोल कर दी है तासीर वीच ठंडी हुंदी है एस करके सिर्दी मालिश लई बहुत चंगी है स्किन नू हील भी कर दी है जिनना विच एस दा जड़ा रोल है वो बहुत वदिया है दूसरा है कि ये दिमाग नू ठंडक देंदा भी कम कर दी है बुद्धी वर्दक है जेडे स्ट्रेस इंग्जाइटी जादा लेंदे हन जिनना नू लगदा है कि उनना दा दिमाग पूरी तरह ठक जानदा है ओ अपने दिमाग नू अपने सिर नू अराम देना चौन दे हन उनना लई वी एस तेल दी मालिश बहुत ज्यादा वदिया है एस दे अंदर नियूरो प्रोटेक्टिव एलेमेंट्स जेडे पाए जान दे हन उनना करके ए मैमरी बूस्टर वी है ता जे बुड़ा पे दी वी गल करि है एंग्जाइटी है जिन्दगी एक पाज दौड़ बनी होई है ते उते जिते तुसी अपने नर्व नू रिलाक्सेशन देनी है अपने आपनो शांत करना है मन नू ठीक करना है ता एप अन्वाइंडिंग दिले जड़ी मालिश बहुत जरूरी है ते जे यसी किसे चंग हर्ब्स वाला तेल मालिश वर्त दे हां ता ओधा असर दुगना तिगना हो जानदा है ता मुलठी एस दे विच बहुत वदिया काम कर दी है ए सारे फैक्टर्स ही हन जिड़े प्री मैच्योर ग्रेंग कर दे हन ते एनना नू ठीक करन दे विच ए तेल काफी मददकार है इननननु पच्ची मिनट ना कटो काच्टू सी एस तरीके पच्ची मिनट दुगना पकाए गहाँ है तो जिड़ा पाणी बजया खुचा है उवी चंगीत्ना सुक जाएगा ते हर्ब्स दा जिड़ा रस है सार है उपूरा ता पूरा तेल दे अंदर आ जाएगा गैस नो असे बिल्कुल सिम रखना है तिल लगातार हिलॉंदी लोड नहीं है पर विचों विचों जरूर थोड़ा बहुत हिलॉंदे रहना है ताकि जडियां हर्ब्स ने उस सारे पासों पूरियां वदियां पक दियां रहें जिवे जिवे तेल पाक होएगा एस तेल दे विच चग बन दी जाएगी चग जादा तो जादा बन दी जाएगी इस दा एक लच्छन होर भी है जो पूरा तेल उपरों चगो चग हो जावे इस दा मतलब समझ जो तेल साड़ा बिल्कुल तियार हो गया दूसरी चीज है जिवे जिवे असी कडची चला रहे हां जडियां जडियां बूटियां ने बहुत हॉलियां हुन दियां जान गयां क्योंकि तेल दे विच सड़ना शुरू हो जान दिया हन कोले वर्गियां बन जान गयां बिल्कुल हल्कियां हो जान दिया हन एस विच स्कैल्प इंफेक्शन होएगी ओदे लई भी बहुत ही ज्यादा वदिया बन जन्दा है निमदे पत्ते जेड़े हन ए बिल्कुल ऑप्शनल हन जिनना नो निमदे पत्ते नई मिलदे पर स्किन्ते इंफेक्शन है ओ एथे अद्दा चम्मच हल्दी दावी पा सकते हन एस तो पतार चलोंदे रहना जिस्तना आसी कुरली करन लई पाणी मूदे विच पर दे हा ते उस तो बाद उसनो ठुक देना ए ओएल पुलिंग सिरफ वाला लई ही नहीं जिनना दिया अखा दे हेठा काला केरे बाण जान दे हन चाईया हो जान दिया हन ओना लई वी बहुत ही ज ज्यादा वदिया तरीका है एस तो इलावा जिनना दा पेट अक्सर खराब रेंदा है ओना लई वी ओईल पुलिंग बहुत वदिया है क्योंकि ग्रैनी रोग ते डाइजेशन नू ठीक करन विच वी ए बहुत मदद कर दी है तुसी देखो कि बजार वाला कोई तेल तुस विच एक चम्मच रखना है दास बारा मिंट लई रखना है कुछ साड़ा सलाइवा थुक कोस दे अंदर आल जाएगी मूँ पार जानदा है उस तो बाद असी इस नू ठुक देना है उंगल देनाल मसूडियां दी मसाज करनी है कोसे पाणी देनाल गारगल कार लाने ने त साफ कर लेना है ए तरीका है ओल पुलिंग दा जेडा की हजारां फाइदे करदा है ए जेडा तेल है तुसी देखो त्यार हो रहा है इस दे विच चागल लगातार बंदी जा रही है विचो विचो असी इस नू हिलों दे जाना है ता इस तेल दे विच मुलठी निम दे पत लेन दे हैं जिननों बहुती ज्यादा दिक्कत है ओ आमले ते मुलठी दा जड़ा चूरन है अद्दा अद्दा चम्मच ओ ले सकते हैं रोजाना ते तुसी तीक देन दे लई ए चूरन लेलो नाल इस तेल दी मालिश करो ते नाल ओल पुलिंग करो ते देसी के ओ जड़ा गाँदा हुंदा है दो दो बुंदा रात नू सौन्वेले नक दे विच पाव जे तुसी ओ तिन चार चीजां कर दे हो ते ए ही तेल तुसी तुन्नी ते भी लगा सकते हो तो हड़े जड़े वाल ने जड़े समय तो पहला सफेद हो रहेने ओ बिल्कुल ठीक हो सकते हनं प एक होर जरूरी गल है कि जिसे पिंडा विच ओयल पुलिंग यूज कर दे हां तो कोई दिक्कत नहीं साड़े कोल कचिया थावा बहुत हुंदिया हन जित्थे असी किसे क्यारी दे विच साइड ते थुक सकते हां ताकि जड़ा तेल है वो मिट्टी दे विच पूरी तरह रा सकते हो इस तरह दा कोई इंतजाम करके तुसी ओयल पुलिंग कार सकते हो मौफी चौनदी हां कि कईया नू ए चीज़ा सुड़न विच बहुत ओड वी लग सकते हां पर ए सच्चाईया हन ग्रंथा विच लिखिया ए चीज़ा बहुत ज्यादा कारगर हन पर आज दे मॉड करन तो बाद वी थोड़ी देर तक चाग बंदी रहन दी है जो तक तेल दे विच गर्मेश है गर्मी है एसनू पूरी तरह ठंडा हों दियो ते चौवी कंटे एसे तरह एसे पैन विच पाई रहन दियो ते उस तो बाद जे तुसी चाननी नाल चानोंगे तक कुछ ताकि बरीक चूरण जेडा है गया ओ बिल्कुल नजावे तेल बिल्कुल क्लीन एंड क्लीर हुए ताकि यसी वाला ते उन्हों सौखा लगा सकिए चाहे दाड़ी दे वाला ली तुसी यूज करना है चाहे सिर दे वाला लई यूज करना है उसे नाल फिर ओकाला जा पेस् सकते हो ताकि तो अड़ा बिस्तर जड़ा है और खराब ना होवे ओस्तो बाद तुसी जदो वाल तो ओने हन तब बहुत ज़्यादा गरम पाणी दी वर्तो नहीं करनी बिल्कुल गुनगुना ते ठंडा पाणी ही सिर तो ओन दे ले वर्तो ते जिनना नू साइनस जा जुका सब्सक्तल no deixa भी आखाजी आग अनू तुटदे हन कमजोर हो जान partly हैन वाला ते नाल नाल सटा देमागी शक्ती है ओ वी कमजोर होंदा है शरीर दी समपूरन शक्ती कमजोर होंदी है अख्छान दी निगावी कटनी शुरू हो जान्दी है इस करके आयर्वेदिक गरंथां सानू सिर ते अखानू गरम पाणी तो बचौना चाहिदा है एक चीज जरूर नेट ते सर्च करना मुलठी वाले कॉस्मेटिक्स ते हेयर ओयल किन्ने मेंगे मिल दे हन ते उनना बारे की लिख्या गया है ताकि तो हानू एस तेल ते यकीन हो सके ते तुसी इस ती वर्तो जरूर करना चाहो एस ही आज दा वीडियो उमीद कर दी हां कि बहुत ही जानकारी परिया होएगा तो हाड़े लई फिर मिलांगी किसे होर नमी जानकारी दिनाल ताक तक लई सत्छिडियकाल